शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
नवाब साहब, अभी अभी हमारी भांजी की गोद भरी है, हम नहीं चाहते कि वो गोद उजड़ जाए।
कैसी मनहूस बात करती हैं आप।
सुनने में बात जरा कड़वी है नवाब साहब, मगर है सच। अगर बांझ का साया किसी हामला औरत पर पड़ जाए तो वो हमल जाया हो जाता है, और आपकी बड़ी बहू एक बांझ है।
लगाम दो अपनी जबान को,
मगर बदकिस्मती की लगाम को कौन खींच सकता है नवाब साहब? अगर इस बांझ का साया पड़ने से मेरी नगमा और इसका बच्चा मर गए तो?
मामू जान, आप ये कैसी दकियानुसी बातें कर रहे हैं?
दकियानुसी बातों में ही सच्चाई छुपी होती है। हमारे मोहल्ले में दो बहनें थी, बड़ी बहन बांझ थी और छोटी बहन माँ बनने वाली थी। मगर उस बांझ का साया पड़ने से छोटी बहन का बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ और अपने बच्चे के गम में बेचारी खुद भी चल बसी।
बंद करो ये घटिया बातें। हम ऐसी बातों पर यकीन नहीं रखते।
ओहो, आपके मानने या न मानने से कुदरत थोड़ी मान जाएगी। मैं तो सिर्फ इतना कहता हूं नवाब साहब कि नगमा के बच्चा होने तक <laughs> रुकसार का रहने का इंतजाम इस हवेली से बाहर कहीं कर दिया जाए तो बेहतर होगा।
असगर साहब, हमारी बर्दाश्त का इतना इम्तिहान न लें कि हम तैश में आकर यह भी भूल जाएं कि हम इंसान हैं। रुकसार इस हवेली की पहली बहू है, उसे इस हवेली से हमारे जीते जी तो क्या, मरने के बाद भी कोई नहीं निकाल सकता।
हाँ ठीक है ठीक है, आप खफा मत होइए नवाब साहब, हम तो सिर्फ आपके आने वाले पोते की जिंदगी की हिफाजत के लिए कह रहे थे। हाँ, अगर रुकसार इस हवेली से बाहर नहीं रह सकती तो बच्चा होने तक नगमा और असलम हमारे साथ नगमा के घर में रह सकते हैं।
जिसे जहां रहना है रहे, मगर रुकसार इसी हवेली में रहेगी।
चलो नगमा बेटी, अपने घर चलो।
रुक जाओ नगमा, मैं अपने अब्बू जान के घर चली जाऊंगी।
छोड़ो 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 मेरी भांजी को, वरना मेरे सारे ख्वाब जल जाएंगे। चलो
नगमा, खुदा के लिए घर छोड़कर मत जाओ। मैं मैं हाथ जोड़कर इल्तिजा करती हूँ, मत जाओ।
चलो
ममानी जान, मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं।
नगमा, जो हम कहते हैं वही करो। तुम्हें इस हवेली का वारिस जिंदा पैदा करना है।
चलो असलमिया।
असलम, खुदा के लिए घर छोड़कर मत जाओ।
मामू जान, हो सकता है कि आप जो कह रहे हैं वो ठीक हो, लेकिन बच्चे को रुखसार की नजर नहीं, दुआएं लगेंगी।
आप जज्बाती हो रहे हैं असलमिया, जज्बात की रौ में बहकर अपने होने वाले बच्चे की जिंदगी की रिस्क मत लीजिए।
हाँ असलम, मामू जान ठीक ही कह रहे हैं।
रुकसार, मैं इन बातों पर यकीन नहीं करता, लेकिन अगर यह बात सच हो गई तो जिंदगी भर के लिए तुम पर एक तोहमत लग जाएगी। इतना बर्दाश्त कर लिया है तो थोड़ा और बर्दाश्त कर लो, ये दिन भी गुजर जाएंगे। और फिर हमारे घरों के बीच फासले हो जाने से हमारे दिलों के बीच फासले थोड़ी हो जाएंगे।
असलम, घर चलो।
नहीं असलम।
मुबारक हो नवाब साहब, आपकी बहू माँ बनने वाली हैं।
दादा हुजूर।
डॉक्टर साहिबा, ये क्या कहा आपने? मेरे कानों को यकीन नहीं हो रहा है। एक बार फिर से कहिए।
हाँ नवाब साहब, परदादा बनने वाले हैं आप। एक बार फिर से मुबारक हो।
शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, लेकिन दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टरों के साथ आपने भी यही कहा था कि हमारे बहू के नसीब में मां बनने की खुशियां नहीं हैं।
नवाब साहब, हम तमाम डॉक्टरों से बड़ा भी एक डॉक्टर है और वो है दुनिया का सबसे बड़ा डॉक्टर। अच्छा, खुदा हाफिज।
खुदा हाफिज। बहू, ये करिश्मा अचानक ये सब कैसे हो गया?
दादा हुजूर, ये करिश्मा सब अल्लाह की मर्जी है।
बहू, मुझे ये पूछते हुए बड़ा अजीब सा लग रहा है, आखिर ये करिश्मा हुआ कैसे?
ये उस दिन की बात है दादा हुजूर, जब असलम गोवा से आने वाले थे। उस दिन मैं पीर बाबा की दरगाह पर उनकी खुशियों के लिए दुआ मांगने गई थी। पीर बाबा, आप अल्लाह से दुआ कीजिए कि असलम नगमा को अपने शरीक हयात की शक्ल में कबूल कर ले और दादा हुजूर की सूनी हवेली औलाद की खुशियों से आबाद हो जाए। आमीन तुम आमीन।
इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाह
ये लो बाबा।
इल्लल्लाह। जा बेटी, तेरी मुराद पूरी होगी। इन गरीबों के भूखे पेट से निकली हुई दुआएं तेरा दामन खुशियों से भर देंगी। हाँ हाँ बेटी, इस फकीर की बात खाली नहीं जाएगी। तेरी वो उम्मीद पूरी होगी जिससे तू ना उम्मीद हो चुकी है। ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे खुदा, तुझे तेरे प्यारे रसूल का वास्ता, इस फकीर की बात रख ले, इसकी मुराद पूरी कर दे। ये फूल ले, अल्लाह के हुक्म से, फकीर की दुआ से तेरी गोद में फूल जैसा बच्चा खेलेगा। जा। इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाह।
या खुदा, तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मेरी बहू को औलाद की खुशियों से नवाज कर आज मुझे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बना दिया है। बहू, आज तो झूमने को दिल कर रहा है। झूम रे दादा झूम, झूम रे दादा झूम, झूम झूम रे दादा झूम, झूम रे दादा।
हेलो,
हम नवाब जलालुद्दीन बोल रहे हैं। जरा बरखुरदार असलम को फोन पर बुलवाइए।
असलम मियां इस वक्त अपने दोस्तों के साथ खुशियों में डूबे हुए हैं, बुलाना नामुमकिन है। हाँ, अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो कहिए, मैं उन्हें बता दूंगा।
मियां, आपको सुनकर बहुत तकलीफ होगी, बेहतर यही है कि उन्हीं से कही जाए।
तो ठीक है, आज खुशी के मौके पर अगर आप तकलीफ वाली बात ना ही कहें तो बेहतर होगा। खुदा हाफिज नवाब साहब।
दादा हुजूर, अस्सलाम वालेकुम। दादा हुजूर,
आदाब दादा हुजूर।
लगता है ये बुड्ढा जरूर कोई तकलीफ वाली बात सुनाने आया है।
जीते रहो, अल्लाह हमेशा खुश रखे।
दादा हुजूर आपने क्यों ज़हमत की? आप फरमाते मैं खुद हाजिर हो जाता।
आप यहां से टेलीफोन तक चलकर तो आ नहीं सकते, तो हमारे घर तक चलकर कैसे आते?
जी
दादा हुजूर, ये भी तो आप ही का घर है, आइए ना, तशरीफ रखिए।
शुक्रिया बेटी।
दादा हुजूर, आपने टेलीफोन किया था, फरमाइए।
हाँ असलम, तुम्हें सुनकर तो बेहद खुशी होगी, लेकिन शायद कुछ लोगों को। खैर असलम मियां, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत हो गई है, रुकसार तुम्हारे बच्चे की मां बनने वाली है।
सच दादा हुजूर?
हाँ बेटे, मुबारक हो।
आपको भी दादा हुजूर।
बेटी, असलम की औलाद की पहली खुशी लेकर तुम हमारे पास हवेली आई थी और आज असलम की दूसरी औलाद की खुशी सुनाने के लिए हमें चलकर तुम्हारे घर आना पड़ा। खैर, हम तो सिर्फ तुम्हें इतना कहना चाहते हैं कि शादी के बाद बेटी का घर उसकी ससुराल होती है। तुम्हारी हवेली तुम्हारा इंतजार कर रही है। जब चाहो बेटी अपने घर आ जाना। हम और रुकसार बाखुदा दिलो जान से तुम्हारा इस्तकबाल करेंगे।
शुक्रिया दादा हुजूर।
अच्छा, तो अब हम चलते हैं। अजगर मियां, खुशियां मनाइए। खुदा हाफिज।
खुदा हाफिज दादा हुजूर।
खुदा हाफिज।
आप लोग मेरा यकीन क्यों नहीं करते? दुनिया भर के डॉक्टरों की यही राय थी।
तो अचानक सारे डॉक्टरों की डॉक्टरी फेल कैसे हो गई? रुखसार मां कैसे बनने वाली है? तुमने मासूम नगमा की जिंदगी के साथ एक खिलवाड़ किया है, उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर एक खूबसूरत धोखा दिया है तुमने उसे।
अगर रुखसार ही मां बन सकती तो मुझे दूसरी शादी करने की जरूरत ही क्या थी? अपनी सारी जायदाद नगमा की औलाद के नाम करने का सवाल ही नहीं उठता था। रुखसार बांझ होने की तोहमत कभी बर्दाश्त नहीं करती। हकीकत तो यह है कि जो कुछ हुआ वो धोखा नहीं, अल्लाह की मर्जी है, उसका करम है। अगर आज खुदा ने रुखसार के दामन में औलाद की नेमत डाल दी है तो आप लोगों को खुश होना चाहिए कि अब इस खानदान में एक नहीं दो दो चिराग जगमगाएंगे और हम सब खुशी खुशी हवेली में एक साथ रह सकेंगे। इसी में हमारी भलाई है। नगमा,
बेटी, कहीं गलती से भी दोबारा उस छत के नीचे मत चली जाना, वरना छत गिरेगी तुझ पर और मरेंगे हम सब।
रुखसार असलम की पहली बीवी है और पहली बीवी की मोहब्बत शौहर के दिल में सबसे ज्यादा होती है, और अब तो वो भी माँ बनने वाली है।
बेटी, उस छत के नीचे उसी का होकर रह जाएगा, वो तुझे भूल जाएगा, तू सौतन की सौतन रह जाएगी। हाँ,
जरा सोच, अगर शादी से पहले उनकी सारी जायदाद तेरे होने वाले औलाद के नाम ना लिखवाते तो आज तो कहीं की ना रहती।
किसी भी तरह अपने शौहर को अपनी मुट्ठी में रख, वरना सारी जिंदगी पछताती रहेगी।
अरे वाह जनाब, ये सुबह सुबह कहाँ जाने की तैयारी हो रही है?
रुखसार को मुबारकबाद देने।
मैं भी आपके साथ चलूं?
नगमा, इससे ज्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है? रुखसार तुम्हें देखकर बहुत खुश होगी। <laughs> चले?
मैंने नगमा को सारा सबक पढ़ा दिया है। हाँ, अजगर नाम है मेरा, मैं डसता नहीं, निकल जाता हूँ। हाँ।
रुखसार, रुखसार बहुत बहुत मुबारक हो।
आपको भी असलम।
रुखसार बहुत बहुत मुबारक हो मेरी जान, बहुत मुबारक हो।
शुक्रिया नगमा।
<laughs>
दादा हुजूर कहाँ हैं?
अभी अभी किसी काम से बाहर चले गए। आप दोनों तशरीफ रखिए, मैं मुंह मीठा कराने के लिए मिठाई लेकर आती हूँ।
मैं भी आपके साथ चलती हूँ।
हाँ हाँ जरूर चलो।
ये ले, पहले तू मुंह मीठा कर।
पहले मेरी जिंदगी में जहर घोल दिया और अब मुंह मीठा करवा रही हो।
ये ये, ये तो क्या कह रही है Nagma?
तूने हमेशा पढ़ाई लिखाई, स्पोर्ट्स और ब्यूटी कॉन्टेस्ट में मुझे नंबर टू रखा, मगर ऐसी भी क्या जलन कि जिंदगी भर के लिए तूने मुझे नंबर टू बना दिया।
जलन? जलन और मुझे और और वो भी तुझसे?
हाँ, मैं पूछती हूँ कि अगर तू माँ बन सकती थी तो फिर असलम से मेरी शादी करवाने की क्या जरूरत थी? मगर तूने मुझे नंबर टू बनाने के लिए ऐसा किया, मुझे अपनी ही नजरों में गिराने के लिए ऐसा किया।
नहीं Nagma नहीं, मेरे माँ बनने की जब सारी उम्मीदें टूट चुकी थी तभी मैंने तेरे आगे आंचल फैलाकर औलाद की भीख मांगी थी।
मैंने तेरी उम्मीद का दिया अपनी सारी तमन्ना को जलाकर रोशन कर दिया और तूने तूने उसी दिए से मेरा सब कुछ जलाकर राख कर दिया।
नहीं मेरी जान, ऐसा मत कह। तेरे लिए तो मैं अपनी जान भी दे सकती हूँ।
ये सब झूठ है, फरेब है, धोखा है। तू मेरे लिए कभी कुछ नहीं कर सकती।
तुझे जैसे भी यकीन आए, मेरा इम्तिहान लेकर देख ले Nagma. ये मत समझना कुर्बानी सिर्फ तू ही दे सकती है।
तो मैं जो कहूंगी वो करेगी?
हाँ करूंगी, तू कहकर तो देख।
तो फिर जा, कहीं जाकर अपना बच्चा गिरा दे।
क्या?
क्यों बिजलियां गिर पड़ी? मैंने तेरी खातिर अपनी पूरी जिंदगी दांव पे लगा दी और तू एक बच्चा नहीं गिरा सकती?
नहीं Nagma नहीं, खुदा के लिए इतनी पत्थर मत बन। ये बच्चा अल्लाह की अमानत है। तू कुछ भी और मांग ले, पर उस मासूम की जिंदगी मत मांग, क्योंकि उसकी जिंदगी पर मेरा हक नहीं है।
मेरी जिंदगी पर तेरा क्या हक था, मगर फिर भी तेरी खुशी के लिए मैंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया।
तो तू उस एहसान का बदला चाहती है?
बदला नहीं, सजा देना चाहती हूँ तुझे। इस हवेली का वारिस सिर्फ मेरा बच्चा होगा, तेरा नहीं। रुकसार, अगर तू चैन से जीना चाहती है तो तुझे ये बच्चा गिराना होगा, वरना याद रख, आज तक तूने सिर्फ मेरी दोस्ती देखी है, दुश्मनी नहीं।